हलो एविवान माइनिमीज समीशिंगानिया एंड मैं आज की इस वीडियो में मैं आपके स्वागत करता हूँ आज का हमारा जो टॉपिक है वो टॉपिक है थ्री फीट एवे फ्राम गोल्ड सोने से तीन फीट दूर क्या है ये कहानी ये कहानी आपके आँखे खोल देगे और ये कहानी सुनने के बाद ये वीडियो आप अपने टीम वालों को भेजने के लिए मजबूर हो जाओगे गारेंटी देता हूँ वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकती है ध्यान से सुनना और स्किप मत करना स्किप करते रहेंगे तो आपको valuable information नहीं मिलेगा यह educational channel है और इसमें आपको educate करने के प्रयास किया जा रहा है इस वीडियो को पूरा देखना था कि आपको concept समझ में आ जाए कि तीन फीट दूर सोने से इसका मतलब क्या है क्या है यह यह कहानी यह दो दोस्त की कहानी है अमेरिका के करोनारो पहाड में एक बार news मिला यह दो दोस्त को news मिला सुनने में ख़वर आया इनको कि वो पहाड में सोना निकलती है यानि कि सोने का खादान है तो जैसे इनको news इनके पास पहुँचा यह दोनों दोस्त क्या कि तुरंद चले गए और पहाड खुदाई का मैशिन खरीद लिए मैशिन खरीदे और सारे लोग पहुँचने से पहले कानो कान किसी के पास ख़वर पहुँचने से पहले दोनों दोस्त तैयार हुए तुरंद चल पड़े करोनडो पहाड में जैसे ही वो लोग गए और वो डिसीजन लिए कि चलो हम लोग क्या करते कुछ लोग को इकठा करते हैं और जाके पहाड में खुदा ही करते हैं वहां से सोना निकलीगा और दोनों दोस्त चलेगे मैशिन वेशिन लेके अपने एमप्लोई वगरा को लेके चलेगे खुदा ही चलो किये खुदा ही चलो किये मिटी निकलना चलुआ निकलना चलुआ निकलना चलुआ पहले दिन मिटी निकलते निकलते चला गया दूसरे दिन और मिटी निकला तीसरे दिन क्योंकि आपको पता है पहाड में मिटी के कुछ लेर्स होते हैं फिर पत्थरें होती हैं फिर पानी होती है ऐसे करके काफी सारे layer से बना हुआ होता है तो जैसे ये खुदा ही चालू किये मिटी के बाद में टी, मिटी के बाद में टी, मिटी के बाद मिटी फिर उसके बाद पत्थर, फिर उसके बाद और थोड़ा पत्थर फिर अलग अलग टाइप के पत्रें, फिर पानी, ऐसे सारे चीज़े निकलना चालो हुआ तो ये खुदते चले गे, खुदते चले गे, मेना वर गुजर गया दो मेना गुजर गया, तीन मेने गुजर गये, लेकिन इनको सोना नहीं मिला तो इन दो दोस्त को लगने लग गया, कि साइद जो information हमरे पास आया था, वो गलत था तो ये दोनों decision लिए, कि साइद ये information गलत है, हम गलत जगा पे आ गए, हमरे सारे पैसा बरबाद हो गया, चलो वापस चलते हैं तो वो लोग वापस जाने का decision ले लिए, अब decision ले लिए, अब वो क्या कि सारे employee को बुलेगे, चलो ओए, चलो चलो निकलो, अब यहां से हम quit करेंगे, और चले जाएंगे, हमें गलत news मिलाए, वापस आ जाए, पहाड के नीचे कवाडी का दुकान था, एक कवाडी का दु bargaining के कवाडी वाले बोला कि साव इतने दोगे तो मैं, इतने लोगे तो मैं machine ले लूँगा, यानि कि इतने रुपे में मिल ले लूँगा, तो वो लोग agree होगे, बोले क्या करना है, वो machine घर में कुछ नहीं करना है, इसको क्या करते हैं, हम बेची देते, तो बेच दिये कव कवाडी ऑले को काम है, लेकिन उस दिन कवाडी ऑले का दिमांग में एक बात आया, क्योंकि कवाडी ऑले पूचा कि सर आप ये सारे लेके कहा अगया थे, वो बोले कि ức कवर मिला था कि इस पहाड में सोना है, ख़आए कि लेकिन तीन मेने के कुछ भी मिला वापस हागे, तो फिर कावाडी वाले सोचा, कि चलो, ये तुम्हें आगे बेज दूँगा, ये मेशिन्स, लेकिन क्यों न मैं एक मेशिन लेके एक बड़ ट्राए कर, लालेस तो कावाडी वाले को भी है, सोना तो उसको भी चाहिए, तो वो कावाडी वाला क्या-क्या, त्री फिट के दूर में उसको सोना मिल गया, और सपना देखा था अमीर बनने का कौन, ये दोनों दोस्त, जो इतना पैसा खर्चा करके, तीन मेहने तक मैनत किये थे, और खोद खोद के, खोद खोद के, वो एंपले लोग को सेलरी दिया होंगे, मेशिन का खर्चा हुआ हुआ, तीन मेने परिवार से दूर रहोंगे, एनर्जी, मनी, टाइम और सपने, सारे जुड़ा था, लेकिन ये तीन मेने वापस चल गए, और वो जाके, पहले ही दिन सोना खोद के निकल दिया, क्योंकि मातर तीन फिट के दूरी पे उसको सोना मिल गया, और रातो रात कबाड़ी वाला बन गया, अमीर कबाड़ी वाला, सोने से बरपूर सोना निकाला, और वो कबाड़ी वाला अमीर बन गया, उसी रिया का अमीर आदमी बन गया, दूर दूर तक चर्चा फेल गया दूर दूर तक चर्चा फेल गया यही है net of marketing समझ में आया कुछ चली मैं आपको simple तरह के से समझा देता हूँ यही है net of marketing यानि कि आप एकी company में लगातार दो मेने, तीन मेने, चार मेने मेनत करते हो, आप 10 लोग का team मनाते हो, 20 लोग का team मनाते हो, बड़ा सपना देखके आते हो, शुरुआत में company हर कोई company अच्छी लगती है, दो-तीन मेने के बाद company के थोड़ी बहुत कमी नजर आने लगती है और कमी को देखते ही लोग डर जाएंगे यह जो problem दिखती है, company में कमी दिखने लगती है यह क्या है, पहाड में जब सुरु-सुरु में आप खोदते हो तो मिट्टी खोदना चालू होता है, यानि कि सुरु-सुरु में हर चीज नया नया लगता है पहले दूसरा मेना, पहला मेना, दूसरा मेना, तीसरा मेना वो company आपको दुनिया का best company लगता है लेकिन जैसे तीसरा चोथा मेना चालू होता है आपको product के delivery में कमी आता है आपको payout में कमी नज़र आता है दूसरी कोई company का plan आ जाए और compare कर कोई बता दे कि हमारा प्लान बहुत अच्छा है तुम्हारा प्लान कुछ भी नहीं है तो लगता है कि यार हमारा प्लान तो बेकार है फिर दिरे-दिरे प्लान में कमी नज़र आता है फिर आपके MD में कमी नज़र आता है फिर सिस्टम में कमी नज़र आता है फिर दिरे-दिरे-दिरे क्य चुके थे यानि कि छे मेने ते कब उस कंपनी में काम करके कुछ टीम बना ली थे जो आईडी आपको मिला था उसमा आईडी के लेप में कुछ बिजनेस जा चुका था राइट में कुछ बिजनेस जा चुका था आपको नाम बन गया था आपको लोग उस कंपनी के नाम में प भरोषा करने लग गये थे आपने के साथ अफ्टने लग गये थे यह सारे चीज़ें ठोचीकों गहता आ अब अभ पत्थर देख़ते ही थोड़ी दिर पत्थर के खुदाई किया आप और पत्तर पर पत्तर निकलता चला गया तो आपको लगने लगा कि यहाँ सोना नहीं निकलेगा, यहाँ पर खाली पत्तर ही है और आप क्या करें आप company छोड़के चले गया example दे रहा हूं आप company छोड़के चले गया और कोई दूसरा आदमी आया और आपकी advantage वो लिया और तीन फिट दूरी मेनत किया और वो अच्छा शेटल हो गया और वो काम यागी तब लेके चला गया नेटो marketing में यही होता है इसी लिए आप अगर कोई company को research करके आए है तीन चार मेना छे मेने अगर लगातार आप उस company में काम किये दुस पचास सो लोगों का team बनाए है never look back उसके बाद पीछे देखने के कोई अधिकार नहीं एक तो पहले research करके company में join करो नहीं तो join ही मत करो कोई company को research करके अगर join नहीं कर रहे हो आप तो उस company को join ही नहीं करो कितना भी आपके कोई influence करे कोई भी आपको motivate करे कोई भी लालच दे दे research पहले करो और पहले decide करो कि क्या मैं इस company में अगले 10 साल तक टिक के काम करूँगा या नहीं this question should be arised in the beginning company को join करने से पहले खुद को सवाल पूछो कि यहाँ पर भी पत्थर दिखने लग जाए यहाँ पर भी पत्थर पर पत्थर पर अगर खुदाई के टाइम में अगर दिखने लग जाए तो क्या मैं इस company को छोड़ दूँ अगर team आए फिर team टूड जाए फिर team दूसरी company में भी चला जाए team demotivate हो जाए team काम करना बंद कर दे company में को issue आजाए तब भी मैं काम करना छोड़ दूँ या लगा रहा हूँ यह सवाल आपको अपने आपको पूछना है हमरा education course है basic of net of marketing इस education course में mindset की एक डोमेन है उसमें पुरे detail में समझाया हूँ कि एक direct seller का mindset कैसा होना चाहिए 10 साल तक टिकने के लिए कैसे mindset होना चाहिए वो mindset का 10 video बना के मैं दिया हूँ अब जाओ download करो ma world app और उस ma world app में हमरा basic of net of marketing course है उसको purchase करो और सिको नहीं तो free में यहाँ पर में बतारो पहले question करो क्या मैं 10 साल रुकूंगा और रुकना ही नहीं है 10 साल तो उस company को करना क्यों है दो लोगों को सपने दिखा के जोडना क्यों है इसी process जब आपको रुकना ही कोई company में नहीं है फिर भी आप किसी लोगों को जोड़ रहे हो और तीन मेने के बाद आप ही कोई company को छोड़ के जा रहे हो तो जिनको जोड़े होना उसको जोड़ना नहीं कहते है उनको बोलते हैं उनका जिन्दे के बरबाद करना तो सोचके देखो आप अगर आप जिस company में अभी काम कर रहे हो उस company में जुड़े हो और उस company में जुड़ने के बाद अगर आप तीन मेने के बाद छोड़ रहे हो और दस लोगों को जोइन कराए हो चाहे हजार रुपे के ही प्रोड़क के ना हो लेकिन सपना बहुत बड़े बड़े दिखाए हो और अगर उस company को आप छोड़ रहे हो तो सोचके देखो आप कितने लोगों का लाइप बरबाद के आप जोड़े नहीं सपना दिखाए और सपना तोड़के जा रहे हो इसका मतलब उनकी सपने को कुचल के आप जा रहे हो इसका मतलब आप उनका सपने को चारखार और बरबाद करके जा रहे हो आप खुद सफलता से तीन कदम दूर तीन फिट्स सोने से दूर तो खुद हमेशा रहे रहे हो लेकिन उनको भी आप सपने दिखा के उनका सपने को कुछ यलके जा रहे हो ऐसा ना करो दोस्त आपको जिवन में बहुत बड़ा आजमी बनना है और एक ही रास्ता है रातो रातो नेटोप मार्केटे में कोई अमीर आज तक बना नहीं है दो तीन साल में लोग बहुत बड़ा पैसा बनाए है और उसको फोलो करके डूपलिकेबल एक्टिविटी वो नहीं है दस साल एक ऐसा टाइम में एक डिकेट बोलते हैं एक दसक एक ऐसा टाइम में जिसमें जितनी भी अनपड आदमी होना वो कामियाब हो सकता है बस सिस्टम के साथ चलते हुए दस साल होना चाहिए तब वो कामियाब हो जाएगा वो अन हंडेड परसंट गरेंटीड है अगर ये वीडियो अगर आप देख रहे हो कोई पैसे की लालच कोई भी प्रकार के लालच में नहीं जाऊँगा अगर मुरे पास बेस्ट प्रोड़क्ट है मेरे पास बेस्ट प्लान है तो फिर मैं इसी कमपनी में काम करूँगा और सिस्टम के साथ 10 साल मुझे सिस्टमेटिकली काम करना है और मुझे एकदम फ्रीडम की लाइब जीना है आप आज निरने आप खुद लेजे और अपने टीम को भी दिलाइए और अगर आप चाते हो कि मैं वो वीडियो बनाऊं जिसकी आप वेट कर रहे हो कि राइट कमपनी और रॉम कमपनी कैसे हम identify करें उसके लिए demand के उपर में लेके आऊंगा वीडियो नहीं तो नहीं लेके आऊंगा लेकिन बहुत exclusive होगा आपके mind में एक picture clear हो जाएगा कि कौन सी company करना चाहिए कौन सी company नहीं करना चाहिए नया company करे, पुरा नहीं company करे कोई leader पैसा दे रहा है उसके साथ join करे आपको कोई 50,000 दे लिया आप उसके साथ join कर रहे हो, कैसे join करो आप आपको कोई खरीद रहा है एक लाग रूपे दे रहा है, पचास थाजार रूपे दे रहा है उसमें खरीद के चले गए आप विखाऊ बन गए आपके कीमत पता चल गया इस कीमत में आपको कोई भी खरी ज़कता है आज ये कंपनी पचास हज़ा दिया तो कल वो कंपनी एक लाग देगा लेकिन ऐसे घुमते घुमते आप तो बुड़ा हो जाओगे न कामियाब कभी नहीं हो पाओगे लोगों का सपना बरबाद करके आप घुमते रहोगे और खुद भी बरबाद हो जाओगे ऐसे कभी नहीं करना और अगर आपको लगे कि मैं वो वीडियो लेके आओँ तो कमेंट करके जरू बताना वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक जरू करिए और कमेंट जरू करिए और मुझे पता है आप सेर करोगे क्योंकि आपके टीम को ये बहुत ज़्यादा जरूरत है मुझे मालू मैं और सब्सक्राइब का जो लाल जो बटन है इसको कुछ भी करो बट प्रेस हो जाना चाहिए और सब्सक्राइब हो जाना चाहिए सब्सक्राइब करिए क्योंकि बहुत मैनत करके मैं आपको डिलिवरी कर रहा हूँ और मुझे मालू है आप बेल आइकन भी जरू दबाना तकि ऐसी वीडियो हमें साब के पास पहले पहुंचे और आपके टीम बरबाद होने से पहले आप बचो और आपके टीम में प्रोफेशनल नेटवर्गर खड़े हो जाए मिलूगा आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए God bless you नमस्कार